तो दोस्तों फाइनली बंधन बैंक म्यूचुअल फंड ने अपना एक न्यू nfo लॉन्च कर दिया है और ये nfo आज की डेट में लाइव हो चुका है। बंधन बैंक का ये nfo Nifty 500 momentum 50 index के अंदर आने वाला है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग इस nfo के बारे में डिटेल्स में जानेंगे, जैसे कि ये nfo कब ओपन होगा, कब ये nfo क्लोज होगा, कितने अमाउंट से आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कब इस nfo की क्लोजिंग होगी, अगर आप इस बेंचमार्क के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितने रिटर्न्स मिल सकते हैं। इसके साथ ही इस nfo के जो भी फंड मैनेजर्स रहेंगे हम उनके बारे में भी जानेंगे। इसके साथ ही इस फंड मैनेजर का जो रजिस्ट्रार रहेगा हम लोग उसके बारे में भी जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बंधन बैंक के इस nfo के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं।
तो दोस्तों बंधन बैंक के निफ्टी 500 momentum 50 index fund के nfo का डिटेल एनालिसिस करने के लिए हम लोग एक वेबसाइट की मदद लेंगे जिसका नाम है मनी मिंट आइडिया डॉट कॉम। तो अगर आप भी इस स्कीम के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में आना है, मनी मिंट आइडिया सर्च करना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो न्यू nfo फंड आपको देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिल जाएगा bandhan nifty 500 momentum, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे इस nfo से रिलेटेड हर एक छोटी बड़ी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। यहाँ पे स्टार्टिंग में हमें देखने को मिल जाता है टाइप ऑफ स्कीम, यानी ये स्कीम किस टाइप की है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये स्कीम एक ओपन एंडेड टाइप की स्कीम रहने वाली है, यानी इस स्कीम का सबसे बड़ा बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आप इस स्कीम के अंदर कभी भी एंट्री बना सकते, कभी भी यहाँ पे एग्जिट ले सकते। इस स्कीम की अगर बात करें तो ये ट्रैकिंग करेगी निफ्टी 500 momentum 50 इंडेक्स को। तो जो भी आपके रिटर्न्स रहेंगे 3 महीने के, 6 महीने के, 1 साल के, 5 साल के या लॉन्ग टाइम के, वो इसी बेंचमार्क के हिसाब से आपको मिलने वाले हैं। तो ये बात आपको अपने माइंड में रखनी है। कभी भी स्टॉक मार्केट के अंदर किसी से इंटरेस्ट पे लेके, लोन लेके इस तरीके का पैसा आपको कभी भी इन्वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि स्टॉक मार्केट काफी ज्यादा रिस्की होता है। यहाँ पे रिटर्न्स की कोई भी गारंटी नहीं होती। ये बात आपको हमेशा अपने माइंड में रखनी है। चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और इस nfo के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग इस बेंचमार्क के हिसाब से टॉप 3 कंपनीज की बात करें तो यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है ट्रेंट लिमिटेड, जिसके अंदर फंड मैनेजर 6.72% तक इन्वेस्टमेंट करेंगे। उसके बाद हमें बजाज ऑटो लिमिटेड देखने को मिल जाता है, इसके अंदर फंड मैनेजर 6% से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट करेंगे। उसके बाद हमें एक ऑटोमोबाइल कंपनी देखने को मिल जाती है महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड, इसके अंदर 5% तक का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। इस बेंचमार्क की जितनी भी कंपनियां हैं उनके बारे में अगर आप डिटेल्स में देखना चाहते हैं तो मनी मिंट आइडिया के ऊपर विजिट करिएगा, सभी कंपनियों के बारे में आप यहाँ पे डिटेल्स में जान पाएंगे। यहाँ पे अगर हम लोग इस nfo की सभी इंपॉर्टेंट डेट वगैरह की बात करें तो यहाँ पे देखिए ये स्कीम ऑफर की जा रही है बंधन बैंक की तरफ से। इसके नाम की बात करें तो निफ्टी 500 momentum 50 index fund इसका नाम रहने वाला है। यहाँ पे अगर हम लोग ऑफर प्राइस की बात करें तो दस रुपए पर यूनिट के हिसाब से यहाँ पे ऑफर किया जाएगा, यानी जितना भी फंड आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे वो दस रुपए के अंदर कैलकुलेट होगा, उस बिहात के ऊपर आपको एनएवी का डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पे किया जाएगा। टाइप ऑफ स्कीम की बात करें तो ये स्कीम ओपन एंडेड टाइप की स्कीम रहती है।
इस टाइप की स्कीम का आपको ये बेनिफिट रहता है कि इस टाइप की स्कीम के अंदर कोई भी लॉकिंग पीरियड नहीं रहता, तो कभी भी आप अपना पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। आपको यहाँ पे थोड़ा सा चार्ज देना होगा, इनका कुछ टाइम ड्यूरेशन रहता है। आगे मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा इस स्कीम का टाइम ड्यूरेशन कितना है। अगर हम लोग nfo की ओपनिंग डेट की बात करें तो 14 अक्टूबर से ये स्कीम ओपन हो चुकी है और ये स्कीम 24 अक्टूबर को क्लोज हो जाएगी। अगर आप इस स्कीम के अंदर अप्लाई करते हैं तो जो आपकी अलॉटमेंट रहेगी वो 29 अक्टूबर को आपको मिल जाएगी, यानी जो भी एनएवी वगैरह रहेगी अगर आपको nfo लगता है तो आपके डीमैट अकाउंट के अंदर सीधी ट्रांसफर कर दी जाएगी। कैटेगरी की टाइप की बात करें तो ये स्कीम एक इंडेक्स टाइप की स्कीम रहने वाली है, तो ये सीधा सा मतलब ये एक इंडेक्स को फॉलो करेगी। आगे मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा रिटर्न्स वगैरह कैसे मिलने वाले। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो कम से कम nfo के अंदर आपको हजार रुपए इन्वेस्टमेंट करने होंगे। उसके बाद आप चाहे तो sip में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं जब ये लिस्ट हो जाएगा। लॉकिंग पीरियड की बात करें तो लॉकिंग पीरियड अभी के टाइम में नहीं है। यहाँ पे अगर हम इस स्कीम के बेंचमार्क की बात करें तो निफ्टी 500 momentum 50 इंडेक्स इसका बेंचमार्क रहने वाला है, तो जो भी रिटर्न्स रहेंगे वो इसी के हिसाब से मिलेंगे। ये बात आपको अपने माइंड में रख लेनी है, क्योंकि ये चीजें मैं आपको बार बार यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ। यहाँ पे हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे देखिए हमें और कुछ बेसिक चीजों के बारे में बताया जाता है। यहाँ पे सबसे पहले हमको ये बताया जाता है कि एग्जिट लोड डिटेल, ठीक है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आपको हमेशा अपने माइंड में रखना है। यहाँ पे एग्जिट लोड की बात करें तो यहाँ पे देखिए 0.25 का एग्जिट लोड है। रिडीम अगर आप करते हैं 15 दिन के पहले, ठीक है, तो इसका सीधा सा मतलब है ये स्कीम जैसे ही स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट हो जाएगी उसके बाद अगर आप 15 दिन के पहले यहाँ से एग्जिट करेंगे तो आपको ये वाला चार्ज कट जाएगा आपके पैसे के अंदर से, और अगर आप 15 दिन के बाद यहाँ पे एग्जिट करेंगे तो आपसे कोई भी एग्जिट लोड नहीं लिया जाएगा। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो हजार रुपए से यहाँ पे अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मिनिमम sip रहेगी वो सौ रुपए से कर सकते हैं, यानी कि जब nfo स्टार्ट होगा अभी के टाइम में आपको हजार रुपए से लेके आप मैक्सिमम अमाउंट कितना भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। जब ये स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट हो जाएगा आपको nfo के अंदर अलॉटमेंट मिल जाएगी, तो यहाँ पे आप कम से कम आपको सौ रुपए से अपना sip स्टार्ट करना होगा। अपर लिमिट यहाँ पे कुछ भी नहीं है। लोअर लिमिट की बात करें तो हंड्रेड रुपीज यहाँ पे कम से कम रहने वाला है। यहाँ पे हमें नीचे एसेट एलोकेशन के बारे में बताया जाता है, हम थोड़ा नीचे आते हैं तो यहाँ पे देखिए निफ्टी इसका बेंचमार्क है, निफ्टी 500 momentum 15 डेज इसका बेंचमार्क है। 95% तक जो पैसा रहेगा वो फंड मैनेजर इसी बेंचमार्क में इन्वेस्ट करेंगे और मैक्सिमम वो 100% तक करेंगे। फिर भी अगर फंड मैनेजर्स को लगता है कि भाई उनके इन्वेस्टर का और कहीं से अच्छा पैसा बन सकता है, क्योंकि मार्केट के अंदर कई बार करेक्शन भी आती है, तो उस टाइम में क्या होता है कोई अदर म्यूचुअल फंड रहते हैं या मनी मार्केट वगैरह रहते तो उसके अंदर वो जीरो से लेके फाइव परसेंट तक पैसा इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। तो ये फंड मैनेजर के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो आपका पैसा कहाँ पे लगाते हैं, बट जो भी आपका पैसा रहेगा वो आपके बेंचमार्क के अंदर इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। यहाँ पे अगर हम फंड मैनेजर्स की बात करें तो फंड मैनेजर्स आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप उनका नाम देख सकते हैं, यहाँ पे आप उनका क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, कितना उन्हें एक्सपीरियंस है उसकी सभी डिटेल्स आप मनी मिंट आइडिया के ऊपर आएंगे, सभी डिटेल्स आपको पे मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए हमें उन सेक्टर्स के बारे में बताया जाता है जिनका इसके अंदर सबसे ज्यादा वेटेज रहेगा। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा वेटेज रहेगा कैपिटल गुड का, उसके बाद फाइनेंशियल सर्विसेज हमें देखने को मिल जाएगी। थर्ड लार्ज सेक्टर हमें देखने को मिल जाएगा ऑटोमोबाइल एंड ऑटो कंपोनेंट। यहाँ पे वो कंपनी इंक्लूड रहेगी जो ऑटोमोबाइल व्हीकल बनाती है और उसके अंदर आप ऑटोमोबाइल के जो कंपोनेंट रहते हैं वो बनाती है, वो कंपनी हमें देखने को मिल जाएगी। उनके वेटेज आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस वेटेज के हिसाब से यहाँ पे चीजें रहने वाली है। काफी सारे सेक्टर हैं यहाँ पे। जब आप मनी मिंट आइडिया के ऊपर विजिट करेंगे तो आपको डिटेल्स में सारी चीजें पता लग पाएगी और इस nfo के बारे में आप डिटेल्स में जान पाएंगे। अभी मोस्ट वैल्यूएबल क्वेश्चंस की बात आती है कि अगर हम इस nfo के साथ जाते हैं, अपना इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करते हैं तो हमें कितने रिटर्न्स मिलेंगे। तो इसके लिए आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे आप पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इस nfo के जो बेंचमार्क रिटर्न है वो आपके सामने आ जाएंगे। ऑलमोस्ट जिन लोगों ने तीन महीने पहले इन्वेस्ट किया उन्हें पाँच परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न मिले। जिन लोगों ने छह महीने पहले इन्वेस्ट किया उन्हें इकतालीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न मिले। मोटा माटी अगर आप जोड़ेंगे तो बयालीस परसेंट तक के उन्हें रिटर्न मिले। बट एक साल के अंदर इस स्कीम ने काफी कमाल के रिटर्न दिए, ऑलमोस्ट पैंसठ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न मिले। तो आप इस बेंचमार्क की वैल्यू समझ सकते हैं और इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं आपका कितना पैसा यहाँ पे ग्रो कर सकता है। यहाँ पे अगर हम पाँच साल के रिटर्न देखेंगे तो चौंतीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न। बट अगर हम इस nfo के या इस इंडेक्स बेंचमार्क के रिटर्न्स की बात करें तो मोटा माटी पच्चीस परसेंट के रिटर्न। तो पच्चीस परसेंट तो थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, बट मेरा ऐसा मानना है कि बीस परसेंट से ज़्यादा ये रिटर्न्स आपको इजीली बना के दे देगा। क्योंकि यहाँ पे देखिए फंड का जो नाम है मोमेंटम, तो ये मोमेंटम को जो फंड मैनेजर रहते हैं उन्हें अच्छे से पता है, क्योंकि हर इंडस्ट्री के अंदर हर बिजनेस के अंदर एक साइकिल होता है। तो पर्टिकुलर साइकिल हर इंडस्ट्री का नहीं चलेगा, कभी साइकिल डाउन जाएगा कभी साइकिल अप जाएगा। तो मोमेंटम फंड इसी के लिए बनाए जाते हैं ताकि वो सही मोमेंटम को राइट टाइम के ऊपर पकड़े और जो भी उनके इन्वेस्टर है उनको अच्छा सा पैसा यहाँ पे बना के दे। तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है इस nfo से रिलेटेड हर एक छोटी बड़ी इन्फॉर्मेशन आपको पता चल गई होगी। यहाँ पे अगर हम इस nfo के फंड रजिस्ट्रार की बात करें तो केम्स ऑनलाइन इसका फंड रजिस्ट्रार रहने वाला है और जो भी एनएवी वगैरह का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो इसी के जरिए किया जाएगा। तो दोस्तों मुझे लगता है इस nfo से रिलेटेड हर एक छोटी बड़ी इन्फॉर्मेशन के बारे में आपको अच्छे से पता चल गया होगा। फिर भी अगर आपका कोई सवाल है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा। देन अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, इस वीडियो से आपको कोई भी नॉलेज मिली, इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मनी मिंट आइडिया चैनल को पहली बार अगर आप देख रहे हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसी डिटेल इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो सिर्फ इसी चैनल के ऊपर आपको मिलती है। क्योंकि हमारा इस मार्केट के अंदर जो एक्सपीरियंस है वो चार साल से ज़्यादा का है। इस मार्केट के अंदर हमने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी है, उसी के आधार के ऊपर सारी चीज़ें हम आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।